हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल पर। और दोस्तों फिर से हाजिर हूँ एक नया वीडियो और व्लॉग लेके आप सभी के लिए। दोस्तों आज लेके आया हूँ एक ऐसी इन्फॉर्मेशन जो शायद ही बहुत कम लोगों को पता है और वो लोग फ्लाई करते रहते हैं, डोमेस्टिक या इंटरनेशनल जाते रहते हैं। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बाहर कंट्रीज़ में काम करते हैं, जैसे कि यूरोपियन कंट्रीज़ में जाते हैं या फिर कनाडा, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया ऐसी जगह जाकर काम करते हैं। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो Saudi, Dubai, Doha, Oman, Kuwait ऐसी जगह पर काम करते हैं। तो ये सारी वीडियो जो मैं बना के देता हूँ उन सभी लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा सबके साथ शेयर करें। तो दोस्तों जो आज की सर्विस है उसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि मैं आपको पॉइंट बाय पॉइंट एक एक चीज़ बताऊँगा। इस सर्विस का नाम है UNACCOMPANIED MINOR, यानी कि अगर आप डोमेस्टिक या इंटरनेशनल फ्लाइट से आते जाते रहते हैं और आपको अपने किसी Minor बच्चे का जिसकी उम्र पाँच साल से लेकर सत्रह साल तक है उसको ट्रैवल कराना है और आप चाहते हैं कि हमारी साइड से airline इसको सेफली एक जगह से दूसरी जगह ले जाए और हमें ज़रूरत ना पड़े इनके साथ ट्रैवल करने के लिए, तो है UNACCOMPANIED MINOR, यानी कि एक ऐसा Minor जिसको कोई भी कंपनी नहीं करता है, वो खुद से ट्रैवल करके एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है, चाहे वो डोमेस्टिक Flight हो या फिर इंटरनेशनल Flight हो। तो दोस्तों इसमें क्या होता है, बहुत सारी ऐसी फैमिलीज़ हैं जो बाहर रहती हैं और वो चाहती हैं कि हम अगर बिजी हैं तो हमारा बच्चा सेफली ट्रैवल करके चला जाए airline के साथ, और अगर इंडिया आना है तो सेफली इंडिया आ जाए, जिनके पास पहुंचना है वहां चला जाए, और अगर इंडिया से बाहर के लिए ट्रैवल करना है तो वो सेफली airline उसको हैंडल करके और वो सर्विस लेके हम उसको बाहर पहुंचा दें। तो दोस्तों पॉइंट बाय पॉइंट बात करूंगा, एज के बारे में बात करूंगा और क्या चार्जेस रहेंगे और कौन-कौन ये सर्विस परचेज कर सकता है, सारी डिटेल दूंगा इस वीडियो में, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखें। तो दोस्तों सबसे पहले पॉइंट पे बात करूंगा एज के बारे में। एक Minor की एज जो दोस्तों होती है वो पाँच साल से बारह साल तक होती है। तो अगर इस उम्र के अंदर आपका बच्चा और आप चाहते हैं कि वो अकेला ट्रैवल करे तो वो ये सर्विस परचेज कर सकते हैं। UNACCOMPANIED MINOR इसको बोलते हैं। किसी भी airline से डोमेस्टिक या इंटरनेशनल airline में आप परचेज कर सकते हैं, तो वो फिर बच्चा अकेले ट्रैवल कर सकता है। सारा प्रोसेस airline द्वारा किया जाएगा और airline सेफली आपके बच्चे को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा देगी। अब एज के बारे में जो मैंने आपको टाइम दिया है पाँच साल से बारह साल का बच्चा, तो पाँच साल से कम का जो बच्चा है वो हमेशा पेरेंट्स के साथ ट्रैवल करता है। बट अगर उसकी उम्र पाँच साल से ऊपर हो गई है और आप चाहते हैं कि ये बच्चा अकेले ट्रैवल करके हम airline से सर्विस परचेज करें UMNR की और ट्रैवल करके चला जाए, तो पाँच साल से बारह साल तक का आप ये सर्विस परचेज करके डोमेस्टिक या इंटरनेशनल Flight पे अपने बच्चे को आप भेज सकते हैं। और दोस्तों अब बात करूंगा दूसरे पॉइंट के बारे में, और दूसरा पॉइंट है मेरा चार्जेस के बारे में कि क्या चार्जेस रहता है। तो दोस्तों आपको बताना चाहूंगा, जब आप टिकट परचेज कर लेते हैं किसी भी airline का, मानो अगर आपको यहां से ट्रैवल करना है दुबई के लिए, आपके बच्चे को ट्रैवल कराना है, पहले आप उसका टिकट परचेज करेंगे और टिकट परचेज करते हुए भी आप डायरेक्ट airline के कॉल सेंटर बात करके ये सर्विस परचेज कर सकते हैं टिकट के साथ भी। और अगर आपने नहीं किया है तो टिकट परचेज करने के बाद ये सर्विस आप ऐड कर सकते हैं। आप airline के कॉल सेंटर पे बताएंगे कि हमें UNACCOMPANIED MINOR की सर्विस चाहिए, हमारा एक बच्चा है जो ट्रैवल करने वाला है और आपको उसके चार्जेस टिकट के अलावा पे करने पड़ेंगे उस सर्विस के लिए। चार्जेस वेरी कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू airline, अलग-अलग हो सकते हैं, अकॉर्डिंग टू सेक्टर भी अलग-अलग हो सकते हैं। यानी कि आपका बच्चा अगर डोमेस्टिक में जा रहा है तो वो चार्जेस अलग रहेगा, इंटरनेशनल Flight पे जा रहा है किसी भी तो वो चार्जेस अलग रहेगा, और जिस भी airline पे जा रहा है तो उसके चार्जेस अलग-अलग रहेंगे। तो चार्जेस आप हमेशा कॉल सेंटर फ़ोन करके उस airline के मालूम कर लें और आपके टिकट से अलग ये चार्जेस होंगे सर्विस लेने के लिए। टिकट के अंदर ये सर्विस इंक्लूड नहीं होगी। आप जब टिकट परचेज कर लेंगे उसका अमाउंट अलग रहेगा और इस सर्विस का अमाउंट अलग रहेगा। तो टिकट परचेज करते हुए ये सर्विस आप ऐड कर सकते हैं। तो ये दोनों चार्जेस अलग-अलग रहेंगे और आपके लिए सिर्फ आपको airline के कॉल सेंटर पर ही बात करना पड़ेगा, या फिर अगर आपका एजेंट टिकट बुक करते हुए वो खुद से करा सकता है तो आप एजेंट को भी बोल सकते हैं। दोस्तों अब बात करूंगा प्रोसेस के बारे में कि कैसे ये सारा काम प्रोसेस होगा। जब आप UNACCOMPANIED MINOR की सर्विस airline से परचेज कर लेंगे तो दोस्तों ज़्यादातर airline के वेबसाइट पर आपको एक फॉर्म दे दिया जाएगा जिसमें आपको फिल करना पड़ेगा अपने बच्चे का नाम और कौन उसको ड्रॉप करने आ रहा है Airport पर उनका नाम देना होगा विद आईडी, और कौन उनको रिसीव करेगा जहां पर भी जा रहे हैं वो दुबई, दोहा, कहां पर, तो उनका पूरा आईडी के साथ वो सारा डिटेल आपको देना पड़ेगा उस फॉर्म के अंदर। और बहुत सारी airline है जो Airport पर ही ये फिल कराती है। तो आप जब ड्रॉप करने आएंगे बच्चों को तो एक airline का रिप्रेजेंटेटिव आपके बच्चे को लेने आएगा Airport पर, तो आप उनसे कांटेक्ट करें airline से और वो रिप्रेजेंटेटिव आपके बच्चे को लेके जाएगा और सारे फॉर्म फिल कराकर लेके जाएगा। और वो आपको ये भी बताएगा कि फ़्लाइट डिपार्ट होने तक आपको वेट करना है। तो जब तक फ़्लाइट आपकी डिपार्ट नहीं होगी उसके लिए आपको Airport पर वेट करना होगा, क्योंकि फ़्लाइट कभी भी डिले हो सकती है, कैंसिल हो सकती है, कुछ भी रीज़न हो सकता है। इसलिए पेरेंट्स को बोला जाता है जो भी छोड़ने आ रहे हैं कि आप Airport पर वेट करें जब तक फ़्लाइट डिपार्ट ना हो जाए। और दोस्तों उस airline का रिप्रेजेंटेटिव पूरा उसको कंपनी करके उसके साथ रहता है, उसको कभी भी अकेले नहीं छोड़ता है, एयरक्राफ्ट तक लेके जाता है, वहाँ पर क्रू को हैंड ओवर देता है जो भी एयर होस्टेस होती है फॉर्म के साथ कि ये बच्चा UNACCOMPANIED MINOR है, और वो एयर होस्टेस उसका हैंड ओवर लेने के बाद एयरक्राफ्ट में उस बच्चे को ऐसी सीट देती है जहाँ पर वो उस पर नज़र रख सके अपने पास और उसको खाने पीने की चीज़ें ऑफर कर सके, और कोई भी परेशानी हो तो बच्चा खुद से खड़ा होकर एयर होस्टेस से बता सके। तो उनकी सीट भी अकॉर्डिंग टू सर्विस होती है ताकि वो बच्चा एयर होस्टेस की नज़र में रहे। जो होती है जहाँ पर बच्चा जाना है फिर से एयर होस्टेस उसका हैंडओवर एक airline के रिप्रेजेंटेटिव को देती है, जो भी मेल या फीमेल होता है उसके अकॉर्डिंग, बच्चे के अकॉर्डिंग, और फिर वहाँ से airline का रिप्रेजेंटेटिव लेके उनको बैग दिला के बाहर तक छोड़ने के लिए आता है। और फिर से एक फॉर्म दे के जो भी उनको रिसीव करना है, जिनका नाम मेंशन किया गया है फॉर्म में कि ये लोग रिसीव करेंगे, उनका आईडी वगैरह वेरीफाई करा के फिर उसको हैंड ओवर करती है। तो दोस्तों ये प्रोसेस होता है एक UNACCOMPANIED MINOR को ट्रैवल कराने के लिए। इस वीडियो से व्लॉग से रिलेटेड कोई भी अगर आपको क्वेश्चन या क्वेरी होती है या कोई भी क्वेरी होती है Airport से रिलेटेड, तो आप मेरी वीडियो पर हमेशा कमेंट कर सकते हैं और मैं आपको हमेशा रिप्लाई देता हूं और सॉल्यूशन देने की कोशिश करता हूं। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इसी तरह की वीडियो के लिए दोस्तों हमारा चैनल देखते रहिए, लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए वीडियो। मिलते हैं अपने इसी तरीके के नेक्स्ट ब्लॉग के अंदर।